नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। आई होप आप सब बहुत बढ़िया होंगे। आज हम डिस्कस करने वाले हैं हिमाचल प्रदेश जीके के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, साथ ही में उससे बनने वाले सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि आपके हाल ही के एग्जाम में पूछे गए हैं। तो अभी तक हमने तेरह MOCK TEST डिस्कस कर लिए हैं। अगर आपने हमारे प्रीवियस MOCK TEST नहीं लगाए हैं तो उन्हें एक बार लगा ले। आपने कल का एग्जाम देख लिया होगा, तो हमने लास्ट वीक पॉलिटी का सेक्शन डिस्कस किया था और वहां से कल के एग्जाम में डिटो क्वेश्चन मिले हैं, तो आप उन वीडियो को देख ले, डेफिनेटली आपको वहां से एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिलेगी। सो, आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, who was the first chief minister of Himachal Pradesh? Himachal Pradesh के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? तो पता है इसका क्या आंसर होगा? आप सभी को पता है, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी डॉक्टर वाई एस परमार। तो डॉक्टर वाई एस परमार के बारे में आपको याद रखना है कि ये सिरमौर डिस्ट्रिक्ट से संबंधित थे। साथ ही में इनसे क्वेश्चन बनता है, आपसे पूछा जाएगा ऐसे कौन से हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री थे जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में न्यायाधीश के रूप में सेवा दे चुके हैं। तो आपका राइट आंसर होगा यशवंत सिंह परमार। और यशवंत सिंह परमार को हिमाचल निर्माता भी कहा जाता है, ठीक है। और इससे संबंधित पुस्तक है प्लेंड्रीज इन हिमालयाज, ठीक है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। The total geographical area of Himachal Pradesh is, Himachal Pradesh का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल है। तो बताया इसका क्या आंसर होगा? तो काफी इजी क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी पचपन हजार छह सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर। आपसे एग्जामिनर क्वेश्चन इस तरह पूछेगा, हिमाचल प्रदेश के किस जिले का क्षेत्रफल सबसे अधिक और सबसे कम है? तो पहले स्थान पर आता है आपका लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट, तो इसका कुल क्षेत्रफल तेरह हजार आठ सौ पैंतीस वर्ग किलोमीटर है। कितना? तेरह हजार आठ सौ पैंतीस वर्ग किलोमीटर। और सबसे निचले स्थान पर आता है हमीरपुर। तो अगर बात करें जनसंख्या के आधार पर तो हिमाचल प्रदेश का कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट पहले स्थान पर है और सबसे निचले स्थान पर आता है आपका लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, total Rajya Sabha seats from Himachal Pradesh is, Himachal Pradesh से राज्यसभा की कुल सीटें कितनी होती है? तो हाल ही में हिमाचल प्रदेश में विधानसभा चुनाव हुए हैं, तो डेफिनेटली आपको यहां से क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। तो बताया इसका क्या आंसर होगा?
तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी तीन सीटें। ठीक है, तो अगर बात करें लोकसभा की तो हिमाचल प्रदेश में चार सीटें लोकसभा की है। बात करें टोटल विधानसभा सीटें तो हिमाचल प्रदेश में टोटल 68 सीट्स है, जिसमें कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट के पास 15 सीट्स और मंडी में 10 और शिमला में 8 सीटें हैं। ठीक है, total administrative division in Himachal Pradesh is, Himachal Pradesh में कुल प्रशासनिक मंडल है। तो बताया इससे क्या आंसर होगा? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी तीन प्रशासनिक मंडल। तो इसमें आते हैं आपके शिमला, मंडी और धर्मशाला। ठीक है, इनमें से सबसे बड़ा प्रशासनिक मंडल है मंडी। ठीक है, तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है state bird of Himachal Pradesh is, Himachal Pradesh का राज्य पक्षी कौन सा है? तो इसका राइट आंसर होगा option number A, western tragopan. तो अगर बात करें राज्य फूल की तो हिमाचल प्रदेश का राज्य फूल है गुलाबी बुरांश। ठीक है, और राज्य पेड़ है देवदार। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा capital of Himachal Pradesh is located at, Himachal Pradesh की राजधानी स्थित है। तो आपको एग्जाम में इतने इजी क्वेश्चन तो नहीं आएंगे, परंतु हम यहाँ से क्वेश्चन रिलेट कर सकते हैं। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, हिमाचल की राजधानी शिमला भारत की राजधानी किस वर्ष बनी? तो बताया इसका क्या आंसर होगा? तो सन 1864 में, अठारह में शिमला भारत की राजधानी बना था। ठीक है, तो अगर बात करें हिमाचल प्रदेश की तो हिमाचल प्रदेश में दो राजधानियां हैं। तो, तो हिमाचल प्रदेश की विंटर कैपिटल है धर्मशाला और समर कैपिटल है शिमला। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, हिमाचल प्रदेश में कुल कितने जिले हैं? तो आप सभी को पता है हिमाचल प्रदेश में 12 जिले हैं। तो अगर आपसे मैं पूछूं सन 1948 में हिमाचल प्रदेश में कितने जिले थे, तो हिमाचल प्रदेश में उस टाइम चार जिले थे। तो उनमें थे आपके मंडी, महासू, सिरमौर और चंबा। ठीक है, के बाद 1954 में हिमाचल प्रदेश का पांचवा जिला बिलासपुर बना। तो आपसे क्वेश्चन इस तरह पूछा जाएगा, हिमाचल प्रदेश का पांचवा जिला कब बना? तो आपका राइट आंसर होगा 1954। ठीक है, और छठा जिला बना था आपका 1960 में। तो 1960 में किन्नौर हिमाचल प्रदेश का छठा जिला बना था। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। As per census 2011 most populous district of Himachal Pradesh is. 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? तो आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, कांगड़ा। ठीक है, और सबसे कम जनसंख्या है लाहौल स्पीति में। ठीक है, तो अगर बात करें लिटरेसी रेट की तो हिमाचल प्रदेश का सबसे साक्षर जिला है हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट। ठीक है, और हिमाचल प्रदेश की ओवरऑल लिटरेसी रेट है 82.80, बयासी पॉइंट आठ जीरो परसेंट, ठीक है। और हिमाचल प्रदेश में सबसे कम साक्षर जिला है चंबा डिस्ट्रिक्ट। कौन सा? चंबा डिस्ट्रिक्ट, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, first winner of Paramvir Chakra from Himachal Pradesh was. Himachal Pradesh से परमवीर चक्र पाने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? तो बताया ऐसे क्या आंसर होगा? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी मेजर सोमनाथ शर्मा। तो मेजर सोमनाथ शर्मा कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग रखते थे, ठीक है। तो नेक्स्ट हमारा, as per census 2011 the sex ratio in Himachal Pradesh is. 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश में लिंग अनुपात है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी नौ सौ बहत्तर, ठीक है। तो हिमाचल प्रदेश में सबसे कम लिंग अनुपात वाला जिला है किन्नौर डिस्ट्रिक्ट। कौन सा? किन्नौर डिस्ट्रिक्ट, ठीक है। और सबसे अच्छा लिंग अनुपात है हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। नेक्स्ट हमारा Ravi river originated from. Ravi river कहां से निकलती है? तो आप सभी को पता है इसका ओरिजिनेटिंग प्लेस है बड़ा भंगाल कांगड़ा में, ठीक है। तो अगर बात करें रावी रिवर की, तो रावी रिवर का वैदिक नाम है पुरुषणी। तो अगर बात करें इसके संस्कृत नाम की, तो इसका संस्कृत नाम है इरावती, ठीक है। आपसे एग्जामिनर क्वेश्चन इस तरह पूछेगा, रावी नदी हिमाचल प्रदेश में कितना किलोमीटर बहती है? तो रावी रिवर हिमाचल प्रदेश में एक सौ अट्ठावन किलोमीटर बहती है। तो अगर बात करें इसकी सहायक नदियों की, तो इसकी सहायक नदियों में आती है सियूल, बुद्दिलधारा, हुंडन और हडसन, ठीक है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हिमाचल प्रदेश में किस जिले में रेणुका झील स्थित है? तो आप सभी को पता है इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी सिरमौर। तो रेणुका झील हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी नेचुरल लेक है और यह सिरमौर डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। साथ ही में आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि ऐसी कौन सी लेक है जिसकी आकृति एक सोई हुई महिला की तरह लगती है, तो फिर भी आपका राइट आंसर होगा रेणुका झील, ठीक है। और साथ ही में आपको यहां से याद रखना है कि हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी आर्टिफिशियल लेक है गोविंद सागर, जो कि सतलुज नदी पर बनी है और यह बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट में स्थित है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, महाराणा प्रताप सागर हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो बताया ऐसे क्या आंसर होगा? तो आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट। इसका अन्य नाम इसको पौंग झील के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, हिमाचल प्रदेश के किस ज़िले में चमेरा बाँध स्थित है? तो बताया इसका क्या आंसर होगा? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी चंबा डिस्ट्रिक्ट। ठीक है, तो अगर बात करें चंबा डिस्ट्रिक्ट की तो आपसे पूछा जाएगा चंबा रियासत की स्थापना किसने की? तो चंबा रियासत की स्थापना मारू वर्मन ने की थी। तो अगर बात करें चंबा शहर की तो चंबा शहर की स्थापना साहिल वर्मन ने की थी। ठीक है, तो चंबा में एक इंपॉर्टेंट फेयर भी मनाया जाता है जिसका नाम है सूही मेला। तो आपसे पूछा जाएगा सूही मेला किसने स्टार्ट करवाया था? तो सूही मेला राजा साहिल वर्मन ने स्टार्ट करवाया था। ठीक है, नेक्स्ट हमारा हिमाचल प्रदेश के किस ज़िले में कंदरौर पुल स्थित है? तो बताया इसका क्या आंसर होगा? तो आप सभी को पता है इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, बिलासपुर। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा किस त्योहार के लिए सुजानपुर टीला प्रसिद्ध है? तो बताया इसका क्या आंसर होगा? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी होली। ठीक है, आपसे पूछा जाएगा सुजानपुर टीहरा की स्थापना किसने की थी? तो आपका राइट आंसर होगा अभय चंद। किसने? अभय चंद। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा किस स्थान पर प्रसिद्ध नलवाड़ी मेला लगता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी बिलासपुर। तो बिलासपुर के नलवाड़ी मेले को गोल्डस्टीन ने सन अठारह सौ नवासी में स्टार्ट किया था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा driest place in Himachal Pradesh is. Himachal Pradesh का सबसे शुष्क स्थान है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी स्पीति। ठीक है, और हिमाचल प्रदेश में सबसे अधिक वर्षा होती है धर्मशाला में। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा Himachal Pradesh became union territory in the year. किस साल हिमाचल प्रदेश केंद्र शासित प्रदेश बना था? तो इसका राइट आंसर होगा 1956। ठीक है, तो हिमाचल प्रदेश 1956 से उन्नीस तक केंद्र शासित प्रदेश बना रहा और 25 जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को हिमाचल प्रदेश को भारत का 18वां राज्य बनाया गया। ठीक है, साथ ही में आपको याद रखना है कि 15 अप्रैल को हिमाचल दिवस मनाया जाता है क्योंकि इस दिन हिमाचल प्रदेश का गठन किया गया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा मनाली किस नदी के किनारे स्थित है? तो बताया इसका क्या आंसर होगा? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी व्यास। ठीक है, व्यास रिवर निकलती है रोहतांग दर्रे के समीप व्यास कुंड से, जो कि कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। तो अगर बात करें इसके वैदिक नाम की तो इसका वैदिक नाम है अर्जिकिया।
और इसका संस्कृत नाम विपाशा है। तो व्यास रिवर हिमाचल प्रदेश में दो सौ छप्पन किलोमीटर बहती है, ठीक है, और यह हिमाचल में बहने वाली दूसरी बड़ी नदी है। पहले स्थान पर आती है आपकी सतलुज रिवर, जो कि हिमाचल प्रदेश में 320 किलोमीटर बहती है। साथ ही में आपको याद रखना है, व्यास रिवर कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में संधोल नामक स्थान पर प्रवेश करती है। काफ़ी बार एग्जामिनर ने आपसे पूछा है कि व्यास रिवर कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में किस स्थान पर प्रवेश करती है, तो यह प्रवेश करती है संधोल नामक स्थान पर। और इसकी बहुत सी इंपॉर्टेंट सहायक नदियां हैं, तो इसमें आती है आपकी पार्वती, सैंज, तीर्थन और मलाना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में नाको झील स्थित है? तो अभी हाल ही के एग्जाम में आपसे यह क्वेश्चन पूछा गया था, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी किन्नौर डिस्ट्रिक्ट। तो किन्नौर में एक और इंपॉर्टेंट लेक है जिसका नाम है सोरंग लेक। तो किन्नौर से आपका क्वेश्चन बनेगा कि किन्नौर हिमाचल प्रदेश का कौन सा जिला बना था? तो किन्नौर हिमाचल प्रदेश का छठा जिला सन 1960 में बना था, ठीक है। और यहाँ की सबसे सुंदर घाटी है सांगला घाटी, ठीक है। तो हिमाचल प्रदेश में किन्नौर और लाहौल स्पीति ओनली दो ऐसे डिस्ट्रिक्ट है जो कि अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर शेयर करते हैं। तो यह दोनों डिस्ट्रिक्ट चाइना के साथ अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर शेयर करते हैं। तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, rock salt in Himachal Pradesh is found at. Himachal Pradesh में सेंधा नमक कहाँ मिलता है? तो बताया इसका क्या आंसर होगा? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी गुम्मा में। तो हिमाचल प्रदेश के मंडी डिस्ट्रिक्ट में गुम्मा और दरंग नामक स्थान पर सेंधा नमक मिलता है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, Swan river flows in which district of Himachal Pradesh? Himachal Pradesh के किस जिले में स्वां नदी बहती है? तो इस नदी को हिमाचल प्रदेश का शोक भी कहा जाता है। तो बताया इसका क्या आंसर होगा? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी ऊना डिस्ट्रिक्ट, ठीक है। और ऊना डिस्ट्रिक्ट की स्थापना की थी पूर्णचंद ने, ठीक है। अगर बात करें हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट की, तो हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट की स्थापना की थी हमीर चंद ने। किसने? हमीर चंद ने, ठीक है। और साथ ही में बिलासपुर की स्थापना की थी दीप चंद ने, ठीक है। अगर बात करें शिमला की, तो शिमला शहर को कैप्टन रोज ने बसाया था। किसने? कैप्टन रोज ने।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, Shilli wildlife sanctuary is located in which district of Himachal Pradesh? Shilli वन्य जीव अभ्यारण्य हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो यह स्थित है सोलन डिस्ट्रिक्ट में। कहाँ पर? सोलन डिस्ट्रिक्ट में। साथ ही में आपको यहाँ से याद रखना है कि यह हिमाचल प्रदेश की सबसे छोटी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। तो अगर बात करें सबसे बड़ी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की, तो यह है किब्बर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, जो कि लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। ठीक है, तो ये थे दोस्तों आज के हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आई होप आपको आज का सेशन पसंद आया होगा। तो सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साथ ही में अगर आपने अभी तक हमारे प्रीवियस MOCK TEST नहीं लगाए हैं तो उन्हें एक बार लगा ले, डेफिनेटली आपको वहाँ से एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो लास्ट वीक हमने पॉलिटी का सेक्शन डिस्कस किया था और आपने देखा होगा वहाँ से कल के एग्जाम में काफ़ी सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं। सो, आज के लिए दोस्तों इतना ही। जय हिंद, जय भारत।